राजिस्थान में बड़े दिनों से बादल गरज रहे थे, ओले और बारिश की संभावना है, बादलों की तरह नेता भी गरज बरज रहे थे, अब सबकी बोलती बंध हो गई है, आज मतदान है और इस दिन केवल मतदाता बोलेंगे और कोई नहीं, वेसे तो राजिस्थान म लंबे अर्से से तू चल में आया यानि हर बर सरकार बदलने वाली परंपरा चली आ रही है, भाजपा ने वेसे कुछ खास किया नहीं है, लेकिन उसे इस परंपरा का बड़ा आसरा है, पिछले पांच चुनावों से अब तक यहां एक बार वसुंद्रा राजे और दूसर की बार अशोग गलहोत मुख्य मंत्री बनते रहे, इस बार कई साल बाद भारती जनता पार्टी ने अपना भावी मुख्य मंत्री गोशित नहीं किया, कॉंग्रेस की सरकार रिपीट होती है, तो अशोग गलहोत के रिपीट होने की संभावना ज्यादा है, लेकिन सरकार का गड़ित भाजपा के पक्ष में बेटता है तो मुख्य मंत्री कोन बनेगा ये तय नहीं है दूसरी और राजिस्थान के मुख्य मंत्री अशोक गलहवत हर बार सरकार बदलने की परंपरा वाली बात मानने को तयार नहीं है वो कहते हैं कि हमारी योजनाएं हमारी घोशनाएं गिनाने में लगी रही चुनाव आयोक का नियम है कि 36 घंटे पहले चुनाव प्रचार बंध हो जाता है सो हो गया अब दोनों ही पक्ष चुप्पी साधे बेटे हैं घरों महलों में जाकर लोगों को मना रहे हैं दोनों ही पार्टियों के बड़े नेता अब तेलंगाना ज कहते हैं बहां इस बार कॉंग्रेस का जोर है भारत राष्ट्र समीति हाला की अपर हैंड पर मानी जा रही है लेकिन सच यह कि भाजपा की ज्यादा ताकत तेलंगाना में दिखाई नहीं दे रही है वेरहाल मौसम ठंड का है सर्दी बढ़ रही है और तमाम पक्षों के सभ कहां रहता है ये तीन दिशम्पर को ही पता चल जाएगा दोस्तों आपको तीन दिसंबर का कितना इंतजार है और आपके मन में क्या है आप क्या चाहते हैं कहां किसकी सरकार हो कमेंट बोक्स में जरूर अपनी राय रखेगा और आपने राजिस्थान में मर्द प्रदेश म किसको वोट देकर आए हैं किसकी सरकार चाहते हैं ये भी जरूर बताएगा तो दोस्तों फिर मिलते हैं आगे इस तरह की नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद